नमस्कार आप देख रहे हैं कबर्जब बेसहारा गौवन्षो को गौशाला तक ले जाने में ग्रामिड़ने जहेली मुसीबत कहीं हुई मार पीर तो कहीं हुआ स्वागत कौशामी जुले में बेसहारा गौवन्षो से परिशान किसान मंगलवार को गौवन्षो को इखठा कर पैदल चल कर लगभग 45 किलमेटर दूर इस्थित गुरधरपूर गड़ी श्थित गौशाला में पहुचाया इस दोरान किसानों को कई तरह की मुसीबतों का सामना करना सब्सक्राइब परिशान के जुन्द खेट में घुस करके पूरी फसल चट कर जाते इसे परिशान होकर कि किसानों ने अपनी समस्य संबंदित अधिकारियों से बताई तो उन्होंने पूरे लाके के बेसहारा गौवन्षो को इकठा कर गंगा की नादिबने गौशाला में चोड़ने को कहा गौवन्षो को इकठा कर किसान जब टेवा गाउं के पास पहुंचे तो ग्रामिलों से मार पीठ हो गई टेवा के लोगों को लगा के किसान गौवन्षो को यहां छोड़ करके चले जाएंगे पुलिस के समझाने बुझाने पर मामला शान्त हुआ गवन्षो को गिर्धर पुरगड़ी इस तित गौशाले में पहुचा करके राहत की सांस ली इस दौरान बेसहारा गवन्षो को लेकर के जार है किसानों के साथ मार पीठ की घटना के बाद पुलीस बॉर्डर टू बॉर्डर किसानों और गवन्षा की सुरक्षा में लगी जानवरों के द्वारा हमारी फ़ल बहुत नश्ट हो रही थी हम अधिकारियों ने हमें फ़र्मीशन दिया है हम लेहदारी पुल के पास एक गवसाला बनाया गया है वहां जानवरों को अधकर ले जारा है गवसाला कुरा पुलिस भी मदद कर रहा है हमारी प्रशाशन बीमत्र कर रही है उस्तिकी साक्श감이 की कोई वी लडाय जगड़ा न हो पाई इसलिए आगे पीछे फुलिस वाले हमारे प्रिसासन मदद कर रहा। नाम मेरा नीश्च चतुर गो झाल झाल